आजकल सभी दवाइयों के दाम ज़्यादा है, खासकर उनके जिनके बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। लेकिन planofix ऐसी दवाई है जिसका दाम आज भी सस्ता है और रिजल्ट आज भी बहुत अच्छे आते हैं। तो दोस्तों, आज के video में हम planofix के डोज, दाम, ये काम कैसे करता है, कौन से फसलों पर छिड़काव करें, planofix के इस्तेमाल से क्या फ़ायदे हैं और क्या है नुकसान, planofix का छिड़काव कब करें, यह हम जानेंगे इस video में। तो video ध्यान से अंत तक देखना और लाइक के लिए कंजूसी मत करना। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हैं AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के video की। Bayer company का प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है planofix, जिसमें alpha napthynyl acetic acid, जिसे संक्षिप्त में एन ए ए भी कहते हैं, जो चार दशमलव पाँच प्रतिशत एस एल फॉर्मुलेशन में उपलब्ध है। planofix की खास बात यह है कि यह लैब में बनाया जाता है, इसलिए इसके दाम और रिजल्ट आज तक टिके हुए हैं। यह ऑक्सिन ग्रुप में आता है। अब ये ऑक्सिन ग्रुप क्या होता है? तो दोस्तों, जिन पीजीआर के अंत में ए अक्षर होता है, जिब्रेलिक एसिड छोड़कर, वह सब ऑक्सिन ग्रुप में आते हैं। ऑक्सिन ग्रुप बनाने का उद्देश्य यही था कि उनका कार्य आसानी से समझ आए। इस ग्रुप में I A A, I B A, six B A और हमारा एन ए ए मतलब planofix भी शामिल है। अब आपको समझ आ रहा होगा कि planofix रूट हार्मोन है, जिससे जड़ों की संख्या में वृद्धि होती है, इसलिए इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल ज़मीन में से होता है। लेकिन इसका इस्तेमाल करते वक्त ज़मीन में पर्याप्त मात्रा में नमी होनी चाहिए, वरना इसके दुष्परिणाम भी मिल सकते हैं, क्योंकि यह बहुत तेज गति से जड़ों को तैयार करता है। मैं अपने अनुभव से आपको यह बात बताना चाहता हूँ कि कोई भी पीजीआर हो, उसका जितना कम मात्रा में इस्तेमाल करेंगे उतना ही ज़्यादा रिजल्ट मिलेंगे। लोग लालच में आकर डोज को कई गुना बढ़ा देते हैं, जिसके रिजल्ट हमेशा नुकसानकारक होते हैं। अब हम जानेंगे ये काम कैसे करता है, planofix काम कैसे करता है। इसका सबसे प्रमुख कार्य फल और फूलों को झड़ने से रोकना। जब planofix का स्प्रे किया जाता है तब फल और फूलों का डंठल मजबूत हो जाता है, जिससे फ्रूट और फ्लावर ड्रॉपिंग रुक जाती है। इसके साथ planofix का आकार भी बढ़ता है, जिससे गुणवत्ता यानी क्वालिटी में भी सुधार होता है और साथ ही में फसल अच्छा वजन या वेट भी देती है। planofix में planofix के छिड़काव से फूलों की संख्या बढ़कर फलों की संख्या में वृद्धि होती है। planofix जिब्रेलिक एसिड के साथ बहुत अच्छे रिजल्ट देता है।
अंगूर, टमाटर, अनार, पाइनएप्पल, मिर्च जैसी फसलों में, मतलब जिन फसलों को फूल आते हैं उन सभी फसलों में planofix का इस्तेमाल फ्लावरिंग शुरू होने से पहले करने से अच्छे रिजल्ट आते हैं। यदि फ्लावरिंग में छिड़काव करें तो इसके रिजल्ट आने में कठिनाई आती है, तो इससे अच्छा है कि फ्लावरिंग में, फ्लावरिंग के पहले छिड़काव करें। planofix के छिड़काव से फल और फूलों के साथ पत्तियां और शाखाओं का भी विकास होता है। सिर्फ इस्तेमाल करते वक्त ज़मीन में ज़्यादा मात्रा में पानी होना चाहिए। जब पानी की कमी से या तेज़ धूप से फसल की ग्रोथ रुक जाती है तब फसल में एब्सिसिक एसिड और इथिलीन का निर्माण होता है। planofix एब्सिसिक एसिड और इथिलीन के प्रभाव को कम करता है। planofix माल फॉर्मेशन होने से रोकता है। अब यह माल फॉर्मेशन क्या होता है? माल फॉर्मेशन मतलब पत्तियां और फलों का आकार गलत तरीके से बढ़ना, आकार चित्र विचित्र होना। आम में यह अक्सर होता है। समझने के लिए यह इमेज देखिए। planofix का इस्तेमाल टिश्यू कल्चर में भी होता है। टिश्यू कल्चर क्या है इसके लिए अलग से video आ जाएगा। यदि आपने भर भर के comment किया तो हम जल्द से जल्द video बनाएंगे। किसी भी फसल में planofix का सिर्फ दो बार इस्तेमाल करें और दो स्प्रे में कम से कम पंद्रह दिन का अंतर होना चाहिए। अब चलते हैं डोज की तरफ। डोज कुछ फसलों में कम करें और कुछ फसलों में ज़्यादा। उदाहरण के लिए planofix अंगूर में बहुत कम मात्रा में लगता है और टमाटर जैसी फसलों में ज़्यादा डोज लगता है। तो डोज फसल के अनुसार कम ज़्यादा करें। planofix का डोज 30 मिली 200 लीटर पानी के लिए लगभग इस्तेमाल किया जाता है। planofix की 100 मिली पैकिंग की कीमत महज सौ रुपये। अब चलते हैं सवाल जवाब की तरफ। निखिल भोसले जी पूछ रहे हैं कि planofix के क्या ड्रॉबैक है, मतलब planofix की कमियां क्या है। तो निखिल जी, इसकी सही समय और सही डोज के अनुसार इस्तेमाल करने पर कोई भी नुकसान नहीं होता है। सिर्फ एक बात हो सकती है कि फसल के ताकत से ज़्यादा फल और फूलों की संख्या रहने पर फसल कमज़ोर पड़ सकती है। निखिल भोसले जी ने एक और सवाल पूछा है कि planofix से फसल की ग्रोथ रुक जाती है क्या, और planofix किन फंजीसाइड और इंसेक्टिसाइड के साथ चलता है। तो भाई planofix से उल्टा फसल की ग्रोथ ज़्यादा बढ़ जाती है और planofix किसी भी केमिकल के साथ चल जाता है। यह किसी भी केमिकल के साथ रिएक्शन नहीं करता है।
विनायक जाधव जी ने पूछा है कि planofix अंगूर में बेरी साइज बढ़ाता है क्या? तो 100 प्रतिशत अच्छी बेरी साइज planofix बढ़ाता है। रुपेश रावले जी ने पूछा है कि planofix बोरॉन के साथ छिड़काव कर सकते हैं क्या? तो रुपेश जी, बोरॉन के साथ planofix के अव्वल दर्जे के रिजल्ट आ जाते हैं। अर्जुन भाई पटेलिया जी ने पूछा है कि हम planofix एनपीके के साथ मिक्स कर सकते हैं या नहीं? तो भाई ज़रूर कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिद्धना कुरी जी ने पूछा है कि अंगूर में कौन से स्टेज में planofix इस्तेमाल करें? तो भाई अंगूर में फ्लावरिंग के पहले पहला स्प्रे और पानी टच होने पर दूसरा स्प्रे ले। भाऊ साहेब तुपे जी ने पूछा है कि planofix के ज़्यादा इस्तेमाल से फसल को कोई नुकसान होता है क्या, और क्या हम planofix हम ड्रिप में से दे सकते हैं क्या? तो फसल को ओवरडोज की वजह से कमज़ोरी ज़रूर आती है और ड्रिप में से हम planofix एक एकड़ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 500 मिली दे सकते हैं। सागर माली जी ने पूछा है कि planofix हम अनार में 50 मिली 200 लीटर पानी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं क्या? तो भाई ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन स्प्राउटिंग के वक्त ही इस्तेमाल करें। रवि परव जी ने पूछा है कि planofix के इस्तेमाल के बाद पानी देने से रिजल्ट में कमी आती है क्या? तो भाई ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि कम पानी की वजह से फसल सिकुड़ जाती है, क्योंकि सेल डिवीजन के लिए पानी कम पड़ता है। मनोज महाजन जी ने पूछा है कि planofix का ओवरडोज जाने पर क्या करें? तो सबसे पहले ज़्यादा से ज़्यादा फसल को पानी दें और जितना जल्द हो सके उतनी जल्दी कैल्शियम का स्प्रे ले लो। और इन्होंने एक और सवाल पूछा है कि planofix और एन ए ए में क्या फ़र्क है? तो भाई फ़र्क ये है कि ब्रांड नेम planofix है और उसका कंटेंट एन ए ए जो alpha napthynyl acetic acid का शॉर्ट फॉर्म है। कुछ सवालों के जवाब हमने video में पहले ही दिए थे, उनके सवाल हम समय की कमी के कारण ले नहीं पाए। आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको फ़ायदेमंद लगी होगी। जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब करके जाना। जय जवान, जय किसान।